Hey guys, wheels and miles की एक और नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम अनिकेत है और आज की वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ Ampere की reo electric scooter के बारे में। इस scooter के बारे में सारी चीज़ें डिटेल्ड मैं आपको बताने वाला हूँ। बैटरी रेटिंग क्या है, कॉस्ट कितनी है, रेंज कितनी है, सारी चीज़ें इसी वीडियो में कवर होने वाली है। तो मेक श्योर वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। इस वीडियो के तुरंत बाद ना इस scooter का राइडिंग एक्सपीरियंस वीडियो शेयर करने वाला हूँ, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए और बेल नोटिफिकेशन को ना ऑल पर ज़रूर सेट कर दीजिए, ताकि वो वीडियो जब भी मैं अपलोड करूँगा सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिलेगी। और आप मुझे Instagram पर भी फॉलो कर सकते हो, वहाँ पर मैं सारी अपकमिंग वीडियोस की अपडेट्स डालता हूँ। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं Ampere Reo electric scooter का कंप्लीट डिटेल्ड रिव्यू। तो आज मैं बात करने वाला हूँ Ampere Reo electric scooter के बारे में। शुरुआत करते हैं इसके चाबी से। तो यहाँ पर आपको ऐसी नॉर्मल चाबी मिल जाती है और यहाँ पर Ampere लिखा गया है। इसके अलावा कोई भी रिमोट फंक्शंस वगैरह यहाँ पर नहीं दिए गए हैं। बात करते हैं डिज़ाइन की, तो यहाँ पर आपको रेयर व्यू मिरर्स मिल जाते हैं, यहाँ पर टर्न इंडिकेटर्स दिए गए हैं हैलोजन बल्ब के साथ, और यहाँ पर आपको डुअल टोन कॉम्बिनेशन मिल जाता है इस हैंडल बार के ऊपर। Black and blue colour combination दिया गया है, काफ़ी खूबसूरत लग रहा है ये। और जैसे ही आप फ्रंट एप्रन देखोगे ना, तो यहाँ पर आपको ग्रे एलिमेंट भी दिखाई देगा। तो ये scooter जो है ये ट्रिपल टोन इफेक्ट के साथ आती है, ग्रे है, ब्लैक है और ब्लू है। काफ़ी अच्छी तरीके से ये कलर्स का इस्तेमाल किया गया है और काफ़ी इंटरेस्टिंग लग रही है scooter देखने में। यहाँ पर आपको Ampere की बैजिंग मिल जाती है, इस तरफ आपको Electric की बैजिंग मिल जाती है। यहाँ पर एक एयर डैम्प दिया गया है, यहाँ पर आप देख सकते हो। यहाँ पर ग्रिल भी दी गई है, तो इसे क्लोज किया गया है काफ़ी अच्छी तरीके से। हेडलैम्प यूनिट की अगर बात करें तो हेडलैम्प आपको एलईडी यूनिट में मिलता है और यहाँ पर नीचे की तरफ एक हैलोजन बल्ब भी दिया गया है, तो काफ़ी अच्छी चीज़ है। हेडलैम्प का थ्रो वगैरह भी काफ़ी अच्छा लगा मुझे। टायर प्रोफाइल की अगर बात करें तो नॉर्मल टेन इंच के रिम्स मिल जाते हैं यहाँ पर, और यहाँ पर आपको ड्रम ब्रेक्स दिए गए हैं, आगे और पीछे दोनों ही तरफ आपको ड्रम ब्रेक्स मिल जाते हैं। और सस्पेंशंस वगैरह की क्वालिटी वगैरह के बारे में मैं राइडिंग के वक्त बात करूंगा। इस वक्त आपको दिखा देता हूँ कि साइड से कुछ ऐसी दिखती है ये scooter. यहाँ पर आपको काफ़ी बड़ा फुटबोर्ड मिलता है। तो कुछ लोगों के मेरे पास कमेंट्स आते हैं कि यहाँ पर आप गैस सिलेंडर रख सकते हो क्या, यहाँ पर कुछ सामान वगैरह रख सकते हो क्या? तो जी हाँ, यहाँ पर आप गैस सिलेंडर वगैरह भी अकोमोडेट कर सकते हो, लेकिन उसके बाद आपको पैर रखने में थोड़ी सी दिक्कत ज़रूर होगी, लेकिन आप सिलेंडर रख सकते हो यहाँ पर। अब बात करें इस तरफ की, तो यहाँ पर आपको कुछ स्टोरेज स्पेस मिल जाती है। मोबाइल फ़ोन, वॉलेट या कुछ ऐसी छोटी मोटी चीज़ आप यहाँ पर रख सकते हो। यहाँ पर आपको मिल जाता है चाबी लगाने के लिए जगह, तो यहाँ पर सारी आपको फंक्शंस मिल जाती है, ऑन करने के लिए, ऑफ करने के लिए और हैंडल लॉक करने के लिए फंक्शन यहाँ पर दिया गया है। इस तरफ एक लगेज हुक मिल जाता है, फिक्स्ड लगेज हुक है, या अंदर वगैरह नहीं जाता है, तो यहाँ पर कुछ सामान टांग सकते हो। और इस तरफ भी आपको कुछ डीप स्टोरेज स्पेस मिल जाती है, तो एक्चुअली इसमें आप अगर बॉटल वगैरह रखना चाहो तो वो भी रख सकते हो। अब इस तरफ आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर एक यूएसबी चार्जिंग पोर्ट भी दिया गया है, तो ये भी काफ़ी अच्छी चीज़ है। अगर आपको अपना मोबाइल डिवाइस वगैरह चार्ज करना है तो इस पोर्ट में आप स्लॉट करके उसे भी चार्ज कर सकते हो। और इसे क्लोज़ करने के लिए भी एक अच्छी चीज़ दी गई है यहाँ पर, काफ़ी अच्छी तरीके से इसे क्लोज़ भी आप कर सकते हो। अब बात करें इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की, तो मैं इसका इग्निशन ऑन कर देता हूँ। तो यहाँ पर मैंने सिंपली चाबी लगा दी है और इसे राइट की तरफ घुमा दिया है। तो कंप्लीट डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आपको दिखाई देगा यहाँ पर। यहाँ पर काफ़ी कम चीज़ें डिस्प्ले होती है, जैसे आपकी स्पीड हो गई, scooter कितनी चली है वो डिस्टेंस हो गया, नंबर ऑफ किलोमीटर्स हो गए, और यहाँ पर आपको बैटरी इंडिकेशन मिल जाएगा। इसके अलावा आपको हाई बीम लो बीम के लिए इस तरफ इंडिकेशन मिल जाएगा। जब आप हेडलाइट ऑन करोगे और हाई बीम लगाओगे तो ये देख सकते हो यहाँ पर ब्लू इंडिकेशन दिख रहा होगा आपको। और यहाँ पर आपको टर्न इंडिकेटर्स का भी इंडिकेशन मिल जाता है, तो ये देख पा रहे होंगे आप टर्न इंडिकेटर्स का इंडिकेशन। टर्न इंडिकेटर जैसे ही आप ऑन करते हो इसके साथ एक बीपिंग साउंड भी आती है, तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है, आपको याद रहेगा कि आपका टर्न इंडिकेटर ऑन है और आपको कट ऑफ करना है। अब हैंडल बार के ऊपर भी आपको काफ़ी चीज़ें मिल जाती है। यहाँ पर हाई बीम लो बीम का टॉगल मिलता है, टर्न इंडिकेटर का बटन इस तरफ मिलता है, और इसे ऑफ करने के लिए ना यहाँ पर बीच में आपको प्रेस करना है, तो ये टर्न इंडिकेटर्स ऑफ हो जाएंगे। इस तरफ कुछ ऐसा हॉर्न मिल जाता है आपको इस scooter में, काफ़ी अच्छा और काफ़ी शार्प वॉइस है। यहाँ पर आपको सारे हेडलैम्प कंट्रोल के टॉगल मिलते हैं। यहाँ पर आप अगर इसे सेंटर में करोगे ना तो मैं आपको दिखा देता हूँ कि इसका जो हैलोजन लाइट है ये जलने लग जाता है। इस तरफ आप देख पा रहे होंगे ये हैलोजन लाइट, और अगर आप इसे कंप्लीट लेफ्ट में करोगे ना तो इसका जो एलईडी लाइट है वो यहाँ पर जलने लग गया है। और इसी के साथ हाई बीम लो बीम में भी आपको एलईडी यूनिट ही मिलता है, ये देख पा रहे होंगे आप। तो काफ़ी अच्छी चीज़ यहाँ पर दी गई है। अब टॉगल्स की क्वालिटी वगैरह जो है ना काफ़ी अच्छी लगी मुझे। यहाँ पर स्विच क्वालिटी वगैरह में कहीं पर भी कुछ कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है। मिरर की साइज़ जो है ये भी काफ़ी अच्छी रखी गई है। अब इसकी विजिबिलिटी वगैरह के बारे में मैं ड्राइविंग एक्सपीरियंस के टाइम बात करूंगा, ड्राइविंग रिव्यू इसके बाद आएगा, तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट कर दो ताकि वो राइडिंग एक्सपीरियंस रिव्यू जब भी मैं अपलोड करूँ तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिलेगी। अब चलते हैं इसकी सीट की तरफ। तो यहाँ पर आपको सीट कुछ इतनी मिल जाती है। यहाँ पर दो लोग बैठ सकते हैं, लेकिन इतनी ज़्यादा लंबी नहीं है, तो I doubt दो लोग काफ़ी कंफर्टेबली तो यहाँ पर नहीं बैठ पाएंगे। लेकिन मैं आपको एक बात बता दूं कि इस scooter की जो मैक्सिमम स्पीड है वो 25 किलोमीटर पर आवर की है और इसकी जो मैक्सिमम रेंज है वो है 50 kilometre in a single charge. तो आप इससे ज़्यादा तो नहीं ट्रैवल कर पाओगे, तो उस हिसाब से इसकी रेंज और इसकी स्पीड को देखते हुए उस हिसाब से ये सीट जो है ना ठीक ठाक है। शॉर्ट जर्नीज के लिए दो लोग यहाँ पर ज़रूर बैठ सकते हैं। यहाँ पर पिलियन राइडर के लिए हैंडल भी दिया गया है, तो पिलियन राइडर जो है वो इसे ग्रिप कर सकता है। और इस तरफ आपको एक हुक भी दिया गया है, कुछ सामान वगैरह टांगना हो तो यहाँ पर भी आप टांग सकते हो।
एग्जॉस्ट तो है नहीं यहाँ पर, तो यहाँ पर आपको B L D C motor मिल जाती है जो कि I P sixty seven rating के साथ आती है, यानी कि ये वाटर रेजिस्टेंट मोटर है। तो आप इस मोटर को धो सकते हो, बारिश वगैरह में भी चला सकते हो, कोई भी दिक्कत यहाँ पर नहीं आएगी। यहाँ पर मड गार्ड भी दिया गया है तो आपकी नीचे की जो scooter की बॉडी है वो ख़राब नहीं होगी। सस्पेंशन आपको स्प्रिंग टाइप मिलते हैं। सस्पेंशन क्वालिटी के बारे में भी मैं राइडिंग के वक्त ही बात करूँगा। यहाँ पर डबल स्टैंड भी दिया गया है पिलियन राइडर के लिए, यहाँ पर फुट रेस्ट भी आपको मिल जाती है। तो काफ़ी अच्छी तरीके से ये सारी चीज़ें दी गई है। चलते हैं पीछे की तरफ। पीछे हैलोजन टेल लैम्प मिलता है, टर्न इंडिकेटर भी आपको हैलोजन में ही मिलते हैं। यहाँ पर आपको नंबर प्लेट की जगह दी गई है नंबर प्लेट लगाने के लिए, लेकिन क्योंकि ये scooter की जो रेंज है वो 50 है और कुछ scooter की मैक्सिमम स्पीड जो है वो 25 किलोमीटर की है, तो यहाँ पर इस scooter को आपको रजिस्टर करवाने की ज़रूरत नहीं है आरटीओ से, ना ही इस scooter को चलाने के लिए आपको लाइसेंस की ज़रूरत है। तो कोई भी इस scooter को आराम से चला सकता है बिना लाइसेंस के और बिना रजिस्ट्रेशन के। और यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर फुटरेस्ट फ्लैप दिया गया है, तो यहाँ पर भी जो पिलियन राइडर है वो अपना पैर रख सकता है। और यहाँ पर साइड स्टैंड आपको मिल जाता है। अब बात करते हैं स्टोरेज स्पेसेस की, तो यहाँ पर, अ, सीट के नीचे आपको वो स्टोरेज स्पेस मिल जाती है, वो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो इस की को आप सिंपली एक्सट्रीमली लेफ्ट तक घुमा दोगे ना, थोड़ी सी टाइट है लेकिन आप एक्सट्रीम लेफ्ट घुमा दोगे तो ये सीट जो है ये अनलॉक हो जाएगी और आप इसे कुछ इस तरह से खोल सकते हो। यहाँ पर चार्जर पड़ा हुआ है इस scooter का, ये देख सकते हो आप चार्जर। यहाँ पर फ़ैन वगैरह सारी चीज़ें मिल जाती है। और इस scooter को ना आप नॉर्मल मोबाइल वाले पोर्ट पर भी चार्ज कर सकते हो, 5 एम्पियर पोर्ट के ऊपर। ये देख सकते हो इसका प्लग वगैरह भी यहाँ पर दिया गया है। और इसकी जो बैटरी है वो रिमूवेबल है, तो बैटरी आप, अ, निकाल सकते हो आसानी से। यहाँ पर इसके नीचे रखी गई है इसकी बैटरी। तो इस फ्लैप को आप जब ओपन करोगे यहाँ पर, तो उसके साथ ही जो बैटरी है वो आप निकाल पाओगे। बैटरी निकालने से पहले ज़रूर याद रखना कि एमसीबी स्विच ऑफ करो, उसके बाद ही आप बैटरी निकालो, वरना फ्यूज़ वगैरह उड़ सकता है, शॉर्ट सर्किट भी हो सकता है। तो ये चीज़ें आप ध्यान में ज़रूर रखना, एमसीबी बंद करने के बाद ही बैटरी निकालना। और कुछ इतना स्टोरेज स्पेस मिल जाता है, कुछ सामान रख सकते हो। हेलमेट तो यहाँ पर नहीं आएगा, हेलमेट आपको साथ में ही कैरी करना पड़ेगा। लेकिन जैसे मैंने आपको बताया, इस scooter को चलाने के लिए आपको लाइसेंस वगैरह की ज़रूरत नहीं है, लेकिन हेलमेट ज़रूर पहनिए, ये आपके खुद की सेफ्टी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अब साइड प्रोफाइल से भी यहाँ पर ना आपको रियो की बैजिंग मिल जाती है, रियो प्लस करके लिखा गया है। और एल आई यानी कि लिथियम आयन की बैटरी यहाँ पर इस्तेमाल की गई है, तो एल आई की बैजिंग भी इस तरफ दी गई है। अब ओवरऑल अगर scooter की बात करें तो काफ़ी अच्छी लगती है ये scooter देखने में, और इसकी क्वालिटी वगैरह भी काफ़ी अच्छी रखी गई है। अब एक चीज़ मैं आपको बताना भूल गया कि आपको यहाँ पर भी चार्जिंग का ऑप्शन मिल जाता है इस तरफ, तो आपको बैटरी निकालने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपके जो पार्किंग है उसके पास में चार्जिंग पोर्ट का ही होगा तो सिंपली यहाँ पर आप अपना चार्जर जो है वो डॉक करके scooter को चार्ज कर सकते हो। अ, अब ये scooter ना पूरी फाइबर बॉडी के साथ आपको मिलती है, ये देख सकते हो।
सारी चीज़ें फाइबर की है, लेकिन क्वालिटी काफ़ी अच्छी रखी गई है। कहीं पर भी आपको रैटलिंग नॉइज़ वगैरह नहीं आएगी। काफ़ी अच्छी तरीके से इसे सब जगह से लॉक वगैरह किया गया है। अब ये scooter जो है ये सिटी पर्पज़ के लिए बहुत ही अच्छी लगी मुझे, क्योंकि 25 की स्पीड है तो आप ज़्यादा करके शहर में ही चलाओगे या शॉर्ट डिस्टेंस के लिए ही चलाओगे। तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे इसका डिज़ाइन काफ़ी डायनामिक है, काफ़ी एरोडायनामिक डिज़ाइन दिया गया है यहाँ पर। चाहे आप ये कट्स देख लो, चाहे सामने की तरफ से देख लो, तो scooter का डिज़ाइन जो है वो बहुत ही खूबसूरत दिया गया है। देखकर कोई कहेगा नहीं कि ये शॉर्ट डिस्टेंस के लिए scooter है, ये लॉन्ग डिस्टेंस के लायक है एक्चुअली। अगर इसे ज़्यादा रेंज मिल जाती है तो आप इसे लॉन्ग डिस्टेंस पर भी बड़े आसानी से भगा सकते हो। अब बात करें प्राइसिंग की तो 64,000 इसकी एक Showroom price है। एग्जैक्ट ऑन रोड प्राइस अगर जाननी है आपको तो शोरूम को कांटेक्ट करो। शोरूम का एड्रेस, कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है। शोरूम का नाम वगैरह सारी चीज़ें आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो अगर आपको टेस्ट राइड चाहिए, अगर आपको ये scooter खरीदनी है तो शोरूम को ज़रूर कॉन्टैक्ट कीजिए, वहाँ पर वो लोग आपको सारी डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन इसकी दे देंगे। फीचर्स वगैरह के बारे में तो मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है, प्राइसिंग के बारे में और एक्सेसरीज़ के बारे में वो लोग आपको बता देंगे। इसके बाद नेक्स्ट रिव्यू आएगा इसका राइडिंग रिव्यू, उसमें मैं सारी suspension quality, battery quality, performance वगैरह सारी चीज़ों के बारे में बात करूंगा। तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए, बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर दीजिए ताकि वो वीडियो जब भी मैं अपलोड करूंगा तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिलेगी।
तो दोस्तों यही था मेरा आज का review video Ampere Reo electric scooter का। अगर आपको ये वीडियो पसंद आ गया हो तो इसे लाइक ज़रूर कर दीजिए। अगर आपको कोई भी सवाल हो इस scooter से रिलेटेड या किसी भी फोर व्हीलर या two wheeler से रिलेटेड तो आप मुझे Instagram पर पूछ सकते हैं, ईमेल द्वारा अपना सवाल पूछ सकते हैं, या फिर आप कमेंट सेक्शन में भी अपना सवाल पूछ सकते हैं। मैं आपके सारे सवालों का जल्द से जल्द जवाब देने की कोशिश करूंगा। तो फिर मिलते हैं ऐसी ही किसी अगली रिव्यू वीडियो में। तब तक के लिए drive safe, take care, bye bye.